कपिल शर्मा के दोस्तों ने कहा टाटा बाई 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 अब कपिल शर्मा के शो में नहीं दिखेंगे ये चेहरे 10 सितंबर से कपिल शर्मा का नया शो आ रहा है लेकिन इस बार के शो के प्रोमो से तो आप यही समझ गए होंगे कि इस बार आपको कई सारे नए चेहरे देखने को मिलेंगे पुराने जो चेहरे थे चाहे अगर बात करे भार्टी सिंग की, कुरुष्णा अभिशे की या सुदेश लेरी की सभी के अलग कारणों के वज़ा से उन्होंने शो से बैक आउट कर दिया है अब एक और बड़ी खबर आ रही है जिसके बाद से कपिल के मुसीबते और बढ़ती चाहेंगी और साथ ही जो नए चेहरे हैं उन पर भी मुसीबत आ पड़ेगी कि आरे अब हमें लोगों को दोगुना एंटरेइन करना पड़ेगा और वो नाम है चंदन प्रभाकर का इस बार वो शो का पार्ट नहीं है अब आप मुझसे कहेंगे क्या तुम पागल हो गई हो क्या इस बार जो नए शो का प्रोमो आया है उसमें तो चंदन प्रभाकर नजर आ रहे है तो मैं ऐसा कैसे कह सकती हूँ तो मैं आपको बता दू ये मैं नहीं खुछ चंदन प्रभाकर ने एक इंटरव्यू में कहा है और लास्ट मुमेंट में शो से बैक आउट कर लिया है अब इसके पीशे क्या कारण है ये तो नहीं पता लेकिन हमें लग रहा है कि चंदन प्रभाकर अब अपने रोल से उप चुके हैं वो कुछ और करना चाते है और शायद उन्हें करने नहीं दिया जा रहा है इसलिए उन्होंने कहा कि आप मुझे एक छोटा सा ब्रेक चाहिए चंदन प्रभाकर को अगर आप इस बार शो में देखते तो मैं आपको बता दू कि इस बार आप उनकी पतनी और साथ ही बच्चे को भी देखते जो इस शो का पाट था लेकिन अब चंदन प्रभाकर ने बैक आउट कर गया है तो शायद पूरी स्टोरी में अब चेंजेस करने पड़ेंगे शायद आपको चंदू के रोल में कोई और शायवाला नजर आए लेकिन क्या नई किरदार को लोग अपना पाएंगे और उस पुराने चं एग्रिमेंट को लेकर उन्हें काफी दिक्कत है इसने उन्होंने शो को चाचा बायबाय कर दिया है उसके बाद भार्ची सिंग ने भी चौकाने वाली खबर दी कि मैं निकल पड़ी हूँ दूसरे शो में ये शो में नहीं करने वाली उसके बाद सुधेश लहरी भी निकल एडिया आप देखते हैं बाक स्टेज में काफी अफरा तफ्री मची हुई है कुछ चीजे मैनेज नहीं हो पा रही है इससे तो एक के बाद एक जो इतने उमदा कलाकार है वो शो छोड़ कर जा रहे हैं 10 सेतंबर के लिए आप कितने जादा एक्साइटेड है मुझे और नए चेहरों को लेकर भी आपका क्या कहना है वो भी जरूर बताईएगा तिल देन बबाई एंसी ओ नेक्स वीडियो एंटरेमिन के ऐसी खबरों के लिए देखते रहें एंटी लाइव